कहते हैं देर है लेकिन अंधेर नहीं है। अदालत का फैसला आया है जेसिका लाल मामले में और इस विषय पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ है सबरीना लाल, जिन्होंने इस मुद्दे को बहुत शिद्दत से उठाया। सबरीना जी, आज अदालत का फैसला आया है, इतने सालों के बाद आपने कानूनी लड़ाई लड़ी, इतने बड़े बड़े प्रभावशाली लोगों के खिलाफ लड़ी, क्या लग रहा है?
बहुत अच्छा लग रहा है। कन्विक्शन um, जब आए, जिस दिन आए, तो उस दिन I think more than anything else relief था कि finally you know in so many सात या साढ़े सात सालों के बाद फाइनली कोर्ट्स ने एक्सेप्ट तो किया कि मनोज शर्मा ने जेसिका को मारा और उनको दोषी ठहराया। और आज जहाँ पे सेंटेंस का सवाल है, I am very happy उनको उम्र कैद की सज़ा मिली।
आप ये बताइए कि इस, इस घटना में बहुत बड़े बड़े प्रभावशाली लोग जुड़े हुए थे, मंत्री के बेटे थे, सांसद के बेटे थे और भी बहुत समाज के प्रतिष्ठित और प्रभावशाली लोग थे। जिस समय गोली मारी गई थी सबने देखा था, गवाह मुकरने लगे थे। आपको क्या लगा इस लंबी साढ़े सात साल लंबी लड़ाई में आपने किन किन चेहरों को देखा पलटते हुए, बदलते हुए और आपके साथ जो लगे रहे?
देखिए, बदलते और पलटते तो बहुत देखे, क्योंकि केस ही ऐसा था, जैसे आप खुद कह रहे हैं कि प्रभाव, you know, influential लोग थे, तो उनको, उनके अगेंस्ट लोगों को you know गवाही देना बहुत you know या तो डर महसूस होता है या क्या महसूस होता है मैं नहीं मालूम, मगर होता तो है। तो बहुत मुश्किल है इन हालातों में विटनेसेस को सामने आना और बोलना। तो वो सब हुआ, विटनेसेस मुकरते गए मुकरते गए, और एविडेंस जो था काफ़ी सारा, जो पुलिस इन्वेस्टिगेशन के दौरान भी काफ़ी खामियां नज़र आई। तो इन सब के बावजूद फिर भी you know मुझे लगता था कि फिर भी एविडेंस काफ़ी है, सर्कमस्टेंशियल हो, रमानीज की टेस्टमनी हो, सब है। तो मैंने आई टू स्टिल होप कि you know सज़ा होनी चाहिए मनोज शर्मा को, मगर अनफॉर्चुनेटली हुई नहीं लोअर कोर्ट में, और उसी एविडेंस को लेके हाई कोर्ट ने उनको फाइनली कन्विक्ट कर दिया है। तो you can't imagine the sense of relief it is.
आपके परिवार में ये कहा गया कि इस इस घटना के बाद बहुत सारी ट्रेजिडी हुई, पिता ना रहे, माँ जी ना रहीं, लेकिन फिर भी आपने अकेले ही हिम्मत हिम्मत दिखाई, आपके दूसरे फैमिली वाले आपके साथ थे, तो किस तरीके से आपको मॉरल सपोर्ट मिला और कैसे आप आगे बढ़ी?
देखिए, मॉरल सपोर्ट तो मिलता ही गया, मेरी बड़ी बहन से, मेरी बिजनेस पार्टनर से, मेरे फ्रेंड्स से, you know सबसे। Because जब भी मैं थक जाती थी या हार जाती थी तो वो कहती थी नहीं नहीं, you know आगे बढ़ो, you know there is hope, you know justice will be ours, हम करेंगे, you know हो जाएगा। तो they were all been there right from day one till now. So support, emotional support जो कहते हैं वो तो था ही, मगर मुश्किल ज़रूर था आज उसे, because इतने अपने फैमिली में इतने प्रॉब्लम्स देखने के बाद जब अक्विटल हुआ तो मुझे बहुत बुरा लगा। और I think उसके बाद जो इतना आउटक्राई हुआ, that gave me the hope again कि नहीं, हो सकता है। So that is you know all these things went on in my mind.
Lower court में जब एक्विटल हुआ, आपको क्या लगता है केस जानबूझकर कमज़ोर बनाई गई थी? क्या हुआ था?
देखिए, प्रॉब्लम्स तो हुई थी केस में, ये ये मैं ये नहीं कहूँगी कि विटनेसेस ने you know didn't turn hostile या you know circumstantial evidence को डिस्ट्रॉय करने की कोशिश करी गई, ऑल that. मगर what pains मी, जो मुझे बहुत दुख पहुँचता है इस बात पर कि उसी एविडेंस को लेके हाई कोर्ट ने साढ़े सात साल बाद कन्विक्शन दे दी है, तो लोअर कोर्ट में क्यों नहीं कर सकते थे ये? There was enough evidence on record circumstantially to convict Manoj Sharma, मगर ये नहीं हुआ। और मगर चलो कोई बात नहीं, अभी तो हो गया है तो वो राहत तो मिल गई है अभी।
आपको लगता है कि आप और कुछ अपेक्षा करती थी और कठोर कार्रवाई आप चाहती थी कोर्ट से?
सी तो जहाँ पे लोअर कोर्ट का सवाल है, मेरा ये मानना था कि जो जजेस थे वो ज़्यादा इंटरैक्टिव नहीं होते हैं। वो you know जब कोई झूठ बोलता है या कुछ you know problem हो जाती है इन्वेस्टिगेशन के दौरान, they don't question, वो बस जो होता है वो सुनते हैं और उस पर अपना वर्डिक्ट दे देते हैं। सो I think because आप खुद देख लीजिए, वही एविडेंस था लोअर कोर्ट का जो हाई कोर्ट में आया, तो obviously this could have been done in the lower court.
मैं ये कह रहा हूँ कि हाई कोर्ट का जो फैसला आया है, आप क्या इससे भी कठोर दंड की अपेक्षा करते थे?
Oh सॉरी सॉरी, आप लाइफ मतलब कैपिटल पनिशमेंट की बात कर रहे हैं?
जी।
नहीं, बिल्कुल नहीं। I wasn't, I am not in favour of the capital punishment in any case. मुझे लगता है कि उम्र कैद की सज़ा you know ज़्यादा बेहतर है इन लोगों के लिए, क्योंकि उनको जेल में रखा जाए, लंबी समय तक रखा जाए और उनको एहसास रोज़ हो कि उन्होंने गलती करी है, उस गलती को सुधारने के लिए वहाँ पे है।
सबरीना, जेसिका के मामले में जिस तरह मीडिया ने बहुत इस तूल दिया, इसको उछाला और इस मामले को लोगों से जोड़ा, आपको लगता है कि बहुत इफेक्टिव मीडियम है और, और बाकी मामले में भी ऐसा ही होना चाहिए?
बिल्कुल होना चाहिए। देखिए, जैसे हमारे जैसे कॉमन मैन जो कहते हैं लोग हैं मिडिल क्लास के, हमारे पास और कोई आवाज़ नहीं होती है सिवाय मीडिया के। तो कभी-कभी हम अगर you know when all things are going wrong और सब चीज़ें बिगड़ती जा रही हैं, तो उनको लोगों तक पहुंचाने के लिए मीडिया काम आता है। तो media has been a big help to and support to me in this whole thing, and I am very thankful to all of you. And because of that I think public awareness बहुत क्रिएट हुआ और उनका बहुत सपोर्ट मिला। और आखिर देखिए, हम डेमोक्रेसी में रहते हैं, public opinion does matter. And anyway I think as I am saying कि you know ये जीत हम सब की है, just not mine alone. I think all of us deserve praise for this because we've all worked hard for it.
Jethmalani साहब के डिफेंस में आकर खड़े होने से क्या लगता है आप, आपको एक कभी लगा होगा कि अब ये केस शायद हाथ से निकलेगा या कुछ ऐसा होगा जो आपके लिए अच्छा नहीं होगा?
मुझे कभी नहीं लगा, मगर जो मेरे आसपास के लोग थे उनको बहुत लगा, क्योंकि कहते गए ओ मिस्टर जेठमलानी आ गए, best legal brain in our country, आप तो अब पता नहीं क्या हो जाएगा या वो। मगर एक मिनट के लिए भी मुझे उनके डिफेंस में ऐसा कुछ नज़र नहीं आया जो प्रोसिक्यूशन के केस को डैमेज किया। सो I have, मतलब ऐसे I don't think he damaged the prosecution case at all और ना तो उन्होंने अपने क्लाइंट को बेनिफिट किया कहीं पे भी।
एक बात बताइए सबरीना कि लोग जो कहते हैं कि आमतौर पे जो लड़कियाँ इस प्रोफेशन में हैं, मॉडलिंग में या इस तरह तरीके की है, बहुत सारे सवाल खड़े हुए, क्या आप सजेस्ट करती हैं इस तरह के प्रोफेशन में मॉडलिंग है या बारटेंडिंग है या इस तरह के, क्या बहुत ही ज़्यादा चुनौती भरा है?
चुनौती भरा नहीं है, मगर क्या होता है कि हमारे समाज में you know when things come out like this फिर वो देखते हैं कि लड़की है तो बाहर में क्यों सर्व कर रही थी, ये, ये शराब के पीछे प्रॉब्लम हो जाती है, इसके पीछे प्रॉब्लम हो जाती है। मगर देखिए वर्क इज़ वर्क और जेसिका और मालिनी दोस्त थे तो वो बेसिकली उनके लिए मदद के लिए वो सब इकट्ठे दे डिसाइडेड कि हम ऐसे करेंगे, सेलिब्रिटी बारटेंडर्स होंगी और सब। तो it all depends on your अपनी नज़रिया पे डिपेंड करता है आप इसको कैसे देखें। That's all it.
कोर्ट ने कहा कि बीना रमानी आपकी स्टार विटनेस हैं, आपको लगता है कि बीना रमानी का बहुत सपोर्ट रहा?
देखिए, एज वही तो मैं you know पहले से भी कह रही थी, क्योंकि बीना रमानी की जो टेस्टिमनी थी वो as good as an eye witness account and that is what is effectively helped in the long run. उनकी टेस्टिमनी, उनकी बेटी की टेस्टिमनी, जॉर्ज मैलॉट का टेस्टिमनी, उनके हस्बैंड जो हैं, और सर्कमस्टेंशियल एविडेंस, उन सबको मिला के so she has played a vital role and she knows that I appreciate all what she has done और उनको मालूम है कि I am very thankful to her.
एक सवाल आपसे आखिरी करूँगा, जिस तरह जेसिका मामले में साढ़े सात साल के बाद भी कम से कम सज़ा मिली, अपराधी साबित हुए, आपको लगता है कि देश में कई ऐसे अपराध हैं इस तरह के रात दिन होते रहते हैं, उन मामलों में आप आवाज़ बुलंद करेंगी?
I would love to, अगर मुझे ऐसे अपॉर्चुनिटी कोई दे या मुझे मिले तो मैं ज़रूर करना चाहूँगी, क्योंकि अभी तक तो यही केस को लेके you know हम you know we been busy and tied up, मगर अगर कोई you know would want my help और मेरे मदद चाहेंगे या मुझसे एडवाइस चाहेंगे या जैसे भी, I would love to help because I know what it feels like. हाँ जी, thank you.
Thank you आपसे बातचीत करने के लिए, धन्यवाद। Thank you.